हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपका अपने चैनल Basic Knowledge में। दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं आप लोग English का जो एग्जाम होने वाला है कल, उसका बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न जो आप लोग कल एक एग्जाम में पूछे जाने की प्रबल संभावना, इसमें से कुछ ना कुछ सवाल एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। और दोस्तों ध्यान से देख लीजिए, ये क्वेश्चन जितने सारे आप लोग का 2022 का है, तो इससे आप लोगों को पूरा पैटर्न भी पता चल जाएगा हाँ, किस किस प्रकार के क्वेश्चन पूछाएंगे। इसमें दोस्तों हम ग्रामर पोर्शन साथ में आप लोग चैप्टर के जो जो क्वेश्चन है सारे सवालों को देखने वाले हैं, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखिए, एक भी क्वेश्चन मिस नहीं कीजिएगा, क्योंकि सारे सवाल आप लोगों के लिए इक्वली महत्वपूर्ण है। जिस जिस प्रकार का ग्रामर का क्वेश्चन आएगा इसी प्रकार के इस बार ही पूछ जाएंगे। ग्रामर का भी अलग से वीडियो आएगा, उसको भी देख लेना। चैनल पर अगर पहली बार आए तो ध्यान से सब्सक्राइब का बटन जरूर क्लिक कर लीजिए, क्योंकि आप लोगों को बहुत सारा वीडियोस अभी अच्छे अच्छे मिलने वाले हैं और एग्जाम की तैयारी में आप तहलका मचाने वाले हो। चलिए देखते हैं क्या क्या सवाल है, उसको सॉल्व करते हैं। तो दोस्तों हम लोग ग्रामर पोर्शन शुरू करते हैं। इससे पहले जो आप लोग था वो आप लोगों का पैसेज का था, ठीक है, आप लोग ऐसे भी खुद से कर सकते हो। हम यहाँ से शुरू करें ग्रामर पोर्शन, 10 मार्क्स का ग्रामर पोर्शन है और रहेगा। सबसे पहला सवाल है चूज द करेक्ट ऑप्शन, ठीक है। आप लोग इस बार का जो मॉडल पर है वो तो मैंने सॉल्व करा ही दिया है। तो ये सबसे पहला सवाल क्या है, he is dash M L A, तो इज क्या हो जाए, he is an M L A हो जाए, यानी ऑप्शन नंबर 2 बिल्कुल आपका सही हो जाए। यहाँ पर एन लिखा सही हो जाएगा। एन क्यों होगा सर, यहाँ पर तो पहले एम है, लेकिन एम का जो स्टार्टिंग उच्चारण कैसा है, एम एल ए, ए से स्टार्ट हो रहा है ना, इसलिए दोस्तों यहाँ पर एन भरा जाएगा, ठीक है। तो he is an M L A इसका सही उत्तर हो जाएगा, क्योंकि एम एल ए हो रहा है तो ए स्टार्ट हो रहा है इस प्रकार, इसलिए एम एल ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, सॉरी एन सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल है dash is a beautiful house, तो क्या होगा, दिस, दिस की दोज की नॉन ऑफ दिस। तो यहाँ पर this is a beautiful house, यह एक सुंदर घर है, ठीक है। दिस इज ए थोड़ी होगा, ये सुंदर घर थोड़ी होता है, होता है यह एक सुंदर घर है, यानी कि this is a beautiful house, option number 1 is the correct answer. Next है she dash for me since 10 o'clock, she waited for me, waiting for me, has waited, has been waiting, ठीक है। यहाँ देख लीजिए क्वेश्चन को टेंस का है, यहाँ पर क्या लिखा है, सिंस लिखा है ना, यानी कि वो 10 बजे, वह कितना सिंस 10 ओ क्लॉक, 10 बजे से मेरा इंतजार करते आ रही है, तो ऐसा में क्या होता है, हैज बीन लग जा रहा है, क्योंकि सिंस है, तो यहाँ क्या हो जाएगा, has been, she has been waiting for me since 10 o'clock, ठीक है। इस प्रकार सवाल में क्या लगता है, आप लोग टेंस में पढ़े होंगे, तो यहाँ सिंस हो जाएगा। ओके, अगला सवाल है I dash to Europe next month, मैं अगला महीना यूरोप जा रहा हूँ या फिर जाऊंगा, जाऊंगा है तो विल भी लगेगा, बट यहाँ विल है नहीं, विल होता सेल होता तो उसको सबसे पहले मैं यूज करते, लेकिन वो है नहीं, तो क्या होगा, I am going, यानी कि मैं अगला महीना यूरोप जा रहा हूँ, तो 14 का 1 सही हो जाएगा। अगला he had bought a car is an example of, तो यहाँ पर दोस्तों हैड का यूज किया गया है, और अगर आप लोग टेंस पढ़े तो आपको पता है दोस्तों हैड का, हैड कहाँ लगता है, पास्ट कंटिन्यूअस में, क्या लगता है, पास्ट कंटिन्यूअस में, सॉरी पास्ट कंटिन्यूअस बोल रहे हैं, पास्ट परफेक्ट में आप लोग का हैड लगता है। कहाँ पर लगता है, पास्ट परफेक्ट टेंस में हैड का यूज होता है, पास्ट कंटिन्यूअस में तो वाज वायर का प्रयोग हो जाता है ना। तो पास्ट परफेक्ट में क्या होता है, हैड लगता है। अगर वही प्रेजेंट परफेक्ट हो, यहाँ पर हैज होता, हैज हैड के जगह पर हैज का यूज करते तो क्या होता, तब प्रेजेंट परफेक्ट होता, लेकिन यहाँ पर किसका यूज किया है, हैड का किया है, इसलिए पास्ट परफेक्ट आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
सोलह नंबर क्या बोल रहा है कि the stars dash at night, तो तारे चमकते हैं, क्या होगा? तारे रात को चमकते हैं, रात में चमकते हैं, तो रात में चमकते हैं तो क्या हो जाए यहाँ पर? द स्टार साइंस होगा कि साइन होगा, क्योंकि साइनिंग तो होगा नहीं, नन ऑफ दिस यहाँ पर बाद में देखेंगे। तारे रात में चमकते हैं, ता है ते है लग रहा है, तो क्या होता है यहाँ पर? The star shine at night, क्योंकि स्टार्स बहुत सारे हैं ना, अगर एक रहता तो यहाँ पर साइन होता, एस ई एस लग जाता, क्योंकि आपको पता है सिंगुलर के साथ, सिंगुलर थर्ड पर्सन के साथ एस या एस लगता है, बट ये सिंगुलर है, सॉरी थर्ड पर्सन है बट सिंगुलर नहीं है, सिंगल थोड़े है भाई, बहुत सारा है, तो बहुत सारा, इसलिए यहाँ पर एस या एस नहीं लगेगा। ये सिंपल प्रेजेंट टेंस का आपको टेंस दिया था, तो साइन हो जाएगा, याद रखना। साइन क्यों होगा? क्योंकि तारे बहुत सारे हैं, एक होता तो यहाँ पर साइन लगता, सॉरी साइंस लगता है, यहाँ पर साइन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो। अगला सवाल है he dash complete his work, तो he has, have to, have to की हैव टू, तो ये देखिए कंप्लीट हिज वर्क, यहाँ वर्ब थ्री नहीं है, अगर वर्ब थ्री होता तो हम लगाते हैं हैज कि हाँ he has completed his work, अगर वर्ब थ्री होता तो हम आराम से लगाते कि he has completed his work, verb verb three नहीं है, सिंपल वर्ब है, तो क्या लगाए ही हैज टू, क्या लगाएँगे? He has to complete his work, option number दो सही हो जाएगा। अगला सवाल है हमारा you dash worry I will help you, you dash worry I will help, मतलब तुम क्या करो मैं आपकी मदद करूँगा, मतलब तुम्हें चिंता करने की जरूरत नहीं है। क्या होगा? नीड होगा, मस्ट होगा कि शुड होगा कि नीड नॉट होगा? तो नीड नॉट होगा कि तुम्हें चिंता करने की जरूरत नहीं है, you need not worry, you need not worry I will help you, तुम्हें चिंता करने की जरूरत नहीं है, मैं तुम्हारी मदद करूँगा। ऐसे थोड़ा होगा कि नीड आई तुम चिंता करो मैं तुम्हारी हेल्प करूँगा, या फिर तुम जरूर चिंता करो, तुम्हें चिंता करना चाहिए मैं तुम्हारी हेल्प करूँगा, ऐसे तो होता है। क्या होगा? आई यू नीड नॉट, तुम्हें चिंता करने की जरूरत नहीं है, मैं तुम्हारी मदद करूँगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है passive voice of he killed it snake, passive voice आएगा ही आएगा दोस्तों, आप लोग बता भी देंगे हम ग्रामर पोर्शन आज ही। Passive voice he killed snake का क्या होगा? सबसे पहले आप जो लास्ट में उसको पहले लिख लो, यानी ए स्नेक को पहले लिख लो, ए स्नेक क्या होगा? ए स्नेक। अब किस टेंस में ये सिंपल पास्ट टेंस में, इसलिए वाज वेयर का प्रयोग होगा। ए स्नेक वाज क्या होगा? किल्ड बाय, और ही का क्या ही अब लास्ट में आ जाए, ही का हो जाएगा हिम, यानी option number snake was killed by him क्या हो जाएगा? Snake was killed by him, that is option number three is the right answer, snake was killed by him. Passive voice of I saw a match, तो इसका क्या हो जाएगा? ए मैच पहले हो जाएगा, फिर से वही पास्ट टेंस है, तो इस a match was seen by him, तो a match was seen by I है ना, तो आई का मी हो जाएगा, a match was seen by me, that is option number one, बिल्कुल सही उत्तर हो गया, a match was seen by me. अगला सवाल हमारा इक्कीस नंबर, देख लो क्या बोल रहा है दोस्तों। एक पैसेज है कि but the same old nightmare came the butcher with a knife and a rope who came nearer and nearer smiling that dreadful smile, dreadful smile, while she could not move, could not, could only stand still, crying out, Grandma, Grandma. He Woke shivering to see father beside her bed, candle in his hand. तो दोस्तों मतलब ये सपना देख रहा था, एक बूचर आ रहा था, बूचर जो कसाई होता है ना काटने वाला, तो वही देख रहा हो कि एक रस्सी और क्या एक चाकू लेके आ रहा था, वो देख रहा था सपना। तो उसको इतना डर लग रहा था और उसको बहुत ही खतरनाक स्माइल से हंस रहा था वो बूचड़, ठीक है। और जब वो मतलब वो सपना देखकर वो क्या करने लगी, रोने लगी, क्राइंग, और सिर्फ ग्रैंड माँ दादी माँ दादी माँ चिल्लाने लगी। तो उसी को लेकर है। चलिए सबसे पहला सवाल क्या है, Who did Kezia see in her nightmare. Nightmare वो किसको देखती है, तो एक बूचर को देखती है। बूचर मतलब कसाई वाला होता है जो चाकू ले उसका कट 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 काट देगा, तो बूचर को देखा था, ठीक है। अगला सवाल है, आप लोग हिंदी बोलते हैं ना भूचड़, ऐसा ऐसा कुछ बोलते हो ना भूचर कहीं का ऐसा, तो वो बूचर को देख रहा था। बूचर मतलब जो काटने वाला कसाई होता है। What is the nightmare. Nightmare क्या था, एक बैड ड्रीम था उसका। नाइटमेयर मतलब बैड ड्रीम होता है, ऑप्शन नंबर दो। Whom did she call in her dream, अपने सपने में वो किसको बुला रही थी, तो अपने ग्रैंड माँ को बुला रही थी, ग्रैंड मदर को, तो ग्रैंड मदर हो जाएगा इसका एक नंबर सही उत्तर। अगला सवाल है हम लोग का, Which word in the passage means trembling. Trembling का अर्थ यहाँ दिया है शिवरिंग, ऑप्शन नंबर चार याद रख लीजिएगा। ओके चलिए अगला सवाल देखते हैं, चूज द करेक्ट ऑप्शन क्या है, What is the telebook. तो दोस्तों याद है टेलीबुक क्या है, एक इलेक्ट्रॉनिक बुक है, ऑप्शन नंबर तीन सही हो जाएगा। चार नंबर देखेंगे हम लोग क्या है, इस बार छब्बीस number, which what gift did Kezia's grandmother suggest her for her father's birthday. Kezia का जो ग्रैंड मदर था, उसकी जो दादी अम्मा थी, उसके पिताजी के लिए कौन सा गिफ्ट सजेस्ट किया, तो ए पिन कुशन, ठीक है, पिन कुशन तकिया, तकिया उसे सजेस्ट किया था। What type of teacher did Margie have, Margie पास कैसा टीचर था, कैसा टीचर था उनके, तो एक मैकेनिकल टीचर थे। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका एक सही, सॉरी तीन सही हो जाएगा। Which national award conferred on Ustad Bismillah Khan, क्या उसे किससे सम्मानित किया गया था बिस्मिल्लाह खां को, तो उसे पद्म विभूषण भी दिया गया था, ठीक है, द पद्मश्री भी दिया गया था, द पद्म विभूषण भी दिया गया था, द पद्म विभूषण भी दिया गया था। ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आपका, सही है ना। चलो अगले देखो, फिर से आप लोग एक यहाँ पर पॉइंट दिया, दिया हुआ यहाँ पर पोइट्री, इसको पढ़ लेना। चलिए मैं सवालों को देखता हूँ। Name the poem from where the exact extract has been taken. तो इसका सही उत्तर दोस्तों हो जाएगा, कहाँ से लिया गया था, यहाँ देख सकते two roads diverging in a yellow road and sorry I could not travel both and we and we one traveller long I stood and look down one as far as I went. तो क्या रेन ऑन द रूफ होगा, द रोड नॉट टेकन होगा, वाइंड होगा, नॉन ऑफ दिस. यहाँ पर हो जाएगा द रोड नॉट टेकन, इस कविता से ये उठाया गया है। अगला सवाल क्या है, उनतीस नंबर देखिए क्या बोल रहा है कि who has written this line, किसने ये लाइन्स लिखा था दोस्तों, तो ये रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने ये लाइन उनके द्वारा लिखी गई थी, तीन नंबर सही हो जाएगा। द पोएट विश टू, जो कवि था उनका विश क्या था, उनका विश था क्या, तो उनका विश था कि वो रोड के दोनों तरफ चले, travel on both side of the road, but वो नहीं चल पा रहा। ऑप्शन नंबर चार सही हो जाएगा।
The poet wish to travel on both the road, दोनों रोड पे इकतीस का चार सही हो जाएगा। बत्तीस देख लीजिए, the poet sees before him, क्या the poet sees before him, तो किसे देखता है वो, तो two roads diverging in a forest, तो बत्तीस का तीन सही हो जाएगा। The poet sees before him two roads diverging in a forest. आप लोग इसको पढ़ना, पोएट्री में सारा चीज दिया हुआ है, ठीक है। अगला सवाल हमारा क्या है देख लीजिए। अब दोस्तों आप लोग सारी किताब से और उसी किताब से ही सारा चीज़ है। अब आप लोगों को सिर्फ क्वेश्चन का जवाब देना है क्या, we can make friends with the wind God if we are. हम लोग हवा से दोस्ती कर सकते हैं कब, जब हम लोग क्या होंगे, शक्तिशाली होंगे, स्ट्रांग होंगे तभी ना, नहीं भैया हवा आपको उड़ा के ले चल जाएगा, समझ रहे हो। खुद को स्ट्रांग करो, अपने दिल को स्ट्रांग करो, अपने घर के अपने घर के खिड़की दरवाजे स्ट्रांग करो, तभी आप हवा से दोस्ती कर सकते हो, वरना हवा से दोस्ती करने मत जाना, ठीक है। वायर, अरे वही कहाँ भाग रहा है तू। चलो अगला सवाल हमारा है कि ये तो हो गया, हम्म, we can, where is the rain making a noise, में रेन जो गिर रहा है कहाँ पर नॉइज कर रहा है, तो ऑन the roof, छत पे, ठीक है, तीन नंबर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग का है, देख लीजिए क्या बोल रहा है। अगला सवाल पैंतीस number, the child was lost in the, बच्चे कहाँ पर, बच्चा कहाँ पर खो गया दोस्तों, तो वो मेले में खो गया था, मेले में उसके माता पिता के साथ गया था और खो गया था, फिर बड़ा रो रहा था बच्चा, ठीक है। What was the last wish of the lost child, जो बच्चा खो गया था उसका लास्ट विश क्या रहेगा, भैया बच्चा जब खो जाएगा उसका लास्ट विश उसको कुछ नहीं चाहिए, उसको खिलौने नहीं चाहिए, मिठाई नहीं चाहिए, उसे दोस्त से नहीं मिलना है, कुछ नहीं चाहिए, उसको सिर्फ एक ही रट लगाया हुआ था कि प्लीज़ मेरे माता पिता से मुझे मिला दो, मैं ज़िंदगी में कभी कुछ डिमांड नहीं करूंगा, मैं मेरे माता पिता से कुछ मांगूंगा भी नहीं, उन्हें कभी परेशान भी नहीं करूंगा। वो उसका लास्ट कुछ वही था कि अपने माता पिता से उसे कोई मिला दे, to meet with his parents. मेरे हो। What was the child's favourite sweet, देखो बच्चे का जो पसंदीदा स्वीट्स था वो था बर्फी, क्या था, बर्फी। लेकिन जब वो खो गया ना तो कहा कि मैं बर्फी भी नहीं खाऊंगा, मैं, मैं कुछ नहीं चाहिए मुझे, बस माता पिता से मिला दो। अगला सवाल है was who was Toto, Toto is a शरारती मंकी, ठीक है, याद रखना, बहुत ही बदमाश मंकी था टोटो। अगला क्या है, where did grandfather put Toto on his journey to Saharanpur, जब उसका ग्रैंडफादर सहारनपुर जा रहा था उसको टोटो को कहाँ पर रखा था, तो इन्हीं कैनवास बैग, एक कैनवास बैग में उसे भर कर रखा था। What serves a third hand to a monkey, monkey के लिए तीसरा हाथ क्या होता है दोस्तों, तो उसका पूंछ जो होता है वो तीसरा आप देखते हो पूंछ से ही बहुत सारा काम कर लेता है, तो his tell इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। तो यहाँ पर तक आप लोगों का टोटल बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल था English का, जो आप लोग एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, और भी सवाल आएगा उसको देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ताकि देखो और जाके एग्जाम में फोड़ के आओ, ठीक है। चलिए, so love you all, thank you all of you, नहीं फिर नेक्स्ट वीडियो में जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।